फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ oppo a15s में या फिर ओप्पो के किसी भी और मॉडल में आप यहाँ पे face lock की setting कैसे कर सकते हैं। तो मोबाइल में अगर आपको face lock सेट करना है तो इसके लिए आप चले जाएंगे setting पे। setting पे जाने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड फेस का, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। तो इससे पहले आप यहाँ पे पैटर्न लॉक वाली वीडियो मेरी देख लेंगे। तो यहाँ पहले आपको पैटर्न लॉक सेट कर लेना, उसके बाद आप face lock के लिए आएंगे। तो जो भी आपका पैटर्न लॉक है वो आप यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे और यहाँ पे आपको ऐसा ऑप्शन आएगा तो कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे और अपना फेस ऐसे सामने लेके आएंगे। तो ये आपका सेट हो चुका है सक्सेसफुली। तो यहाँ पे आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है और यूज़ फेस फॉर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ऐप लॉक के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हैं और प्राइवेट सेफ के लिए यूज़ कर सकते हैं, फ़ोटो वगैरह हाइड कर रखिए तो। ऑन कर देंगे तो ये ग्रीन कलर का हो जाएगा। इसके बाद बैक कर देंगे और ऑटो ब्राइटनेस यहाँ पे आप ऑन रखेंगे तो यहाँ पे क्या होता है, जो डार्क एरिया होता है जहाँ पे लाइट थोड़ी कम होती है तो वहाँ पे भी आपका face lock अच्छे से काम करता है इसे ऑन करने से। ये वाला ऑप्शन इसलिए होता है कि अगर आपका यहाँ पे आइज़ ओपन रहता है तो आप face lock का यूज़ करते हैं तो ये अच्छे से काम करेगा, लेकिन कुछ लोगों के आइज़ में प्रॉब्लम होती है, उनकी प्रॉपर आइज़ नहीं ओपन हो पाती है, तो इसे आप यहाँ से ऑफ कर देंगे तब यूज़ करेंगे face lock, ठीक है। और यहाँ पे स्क्रीन अनलॉक यहाँ पे अगर स्वाइप वाला चाहिए तो ठीक है, वरना ऑटो अनलॉक पे क्लिक कर देंगे, स्वाइप वाला ऑप्शन नहीं आएगा आपका। तो इस टाइप से आप यहाँ पे फुल setting कर लेंगे और यहाँ पे आपका face lock से इस टाइप से आ, खुल जाएगा डायरेक्ट, ठीक है। स्वाइप वाला ऑप्शन मैंने हटा दिया था ना, इसलिए डायरेक्ट होम पेज पे आ रहा है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे setting कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।